हेलो फ्रेंड्स, आज आपको एक महत्वपूर्ण इंजेक्शन के बारे में बताऊंगा जिसका नाम है बेलामाइल। यह इसके सभी नुकसान और सभी फायदे बताऊंगा, यह किसमें फ़ायदा करता है और किस समय नुकसान करता है, तो आपको इसकी पूरी जानकारी दी जाएगी। आप मेरे वीडियो पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट करें और शेयर करना न भूलें। यह इंजेक्शन सभी प्रैक्टिशनर के बैग में होना चाहिए और लगभग सभी के बैग में होता ही है। बेलामिल इंजेक्शन तीन प्रिपरेशन में आता है, 100 एम एल, तीस एम एल और 10 एम एल बाज़ार में मिलता है।
बेलामिल इंजेक्शन veterinary लाइन में सबसे अच्छा, सबसे महत्वपूर्ण इंजेक्शन है और सबसे ज़्यादा यूज होने वाला इंजेक्शन है। इस इंजेक्शन के अंदर B complex liver extract with vitamin B twelve है। नॉर्मल भाषा में हम इसे बेलामिल या बी कॉम्प्लेक्स के नाम से जानते हैं। बी कॉम्प्लेक्स का मतलब क्या है, यानी विटामिन बी बहुत से फॉर्म में इसके अंदर मिलाया गया है। इसके अंदर विटामिन बी बहुत सी फॉर्म में हमें मिलता है और इसके अंदर लीवर एक्सट्रैक्ट भी मिलाया गया है जो लीवर से ही निर्मित होता है, यानी लीवर से ही बनाया जाता है। और इसके अंदर विटामिन बी बारह भी मिलाया गया है जो साइनाकोबालामिन के नाम से आता है। विटामिन बी बारह यह भी एक बी कॉम्प्लेक्स का रूप है। चलो अब हम देख लेते हैं यह क्या-क्या काम आता है, कब और कैसे लगाना होता है, बड़े जानवरों में कैसे लगाना है, छोटे जानवरों का क्या स्टेटस है और किस इंजेक्शन के साथ लगा सकते हैं, टेम्परेचर में लगाना है या नहीं लगाना है, तो आज आपको ये सभी जानकारी बताई जाएगी डिटेल से। इस इंजेक्शन का ब्रांड नेम बेलामिल है और यह जेनेक्स ए एच फार्मा का आता है। और यह इंजेक्शन 100 एम एल, तीस एम एल और 10 एम एल की वाइल बाज़ार में मिलती है। यह अपने हिसाब से प्रैक्टिशनर इसको रखते हैं, जिसकी ज़्यादा खपत होती है वो ज़्यादा बड़ी वाइल रखता है और जिसकी कम खपत होती है वो कम छोटी वाइल रखता है। अब हम इसको पूरी डिटेल से जानेंगे। तो सबसे पहले हम सोल्ट की ओर चलते हैं। तो सोल्ट इसके अंदर ईच एम एल कंटेंट्स में पाया जाता है।
तो सबसे पहला है थायमिन, ये 10 एम जी के अंदर मिलता है। राइबोफ्लेविन 3 एम जी के अंदर मिलता है। नियासिनामाइड नियासिन का ही रूप है जो 100 एम जी के अंदर मिलता है। विटामिन बी बारह यह साइनोकोबालामिन होता है जो 10 एम एम सी जी होता है, यानी माइक्रोग्राम के अंदर होता है। यह सभी सॉल्ट विटामिन बी की ही फॉर्म होती है जो कुछ बड़ी नसों में काम करती है और कुछ छोटी नसों में काम करती है। और इसके साथ यदि लीवर एक्सट्रैक्ट मिल जाए तो ये बहुत ही शानदार और बेहतरीन रिजल्ट दिखाता है। बेलामिल इंजेक्शन के महत्वपूर्ण बिंदु जो कि यह क्या-क्या महत्वपूर्ण कार्य करता है, जैसे सबसे पहले आता है भूख बढ़ाना। भूख यह कैसे बढ़ाता है? रुमन में जो माइक्रोफ्लोरा होते हैं तो उनके मूवमेंट को यह बढ़ाता है। रुमन की पीएच को भी यह मेंटेन करता है। लार बढ़ाने यानी लार की मात्रा बढ़ाने भी सहायक है। रुमन की मूवमेंट बढ़ाने भी है और इंटेस्टाइनल मूवमेंट भी बढ़ाता है। तो इस तरह यह भूख बढ़ाने का कार्य करता है। दूसरा है कमजोरी। जैसे पशुओं में कई बार कमजोरी आ जाती है तो यह सबसे ज़्यादा कमजोरी को दूर करता है और पशु को तंदुरुस्त बनाता है। अगला है स्ट्रेस। कई बार सर्दी के मौसम में, गर्मी के मौसम में, बरसात के मौसम में भी पशु कई बार स्ट्रेस में आ जाता है, तो उस टाइम बेलामिल इंजेक्शन का यूज किया जाए तो पशु स्ट्रेस को दूर करता है और पशु को तंदुरुस्ती पैदा करता है। अगला है एंटीबायोटिक। जैसे कई बार पशु बीमार हो जाता है तो पशु चिकित्सक द्वारा उसमें एंटीबायोटिक लगाया जाता है, तो उससे क्या होता है कि पशु में कई बार दूध कम कर देता है, पशु कमज़ोर हो जाता है, तो उस टाइम यदि बेलामिल इंजेक्शन का यूज़ किया जाए तो यह समस्या नहीं होगी। अगला यह इंजेक्शन डाइजेशन प्रॉब्लम यानी पाचन से संबंधित कोई भी समस्या है तो उनको दूर करता है, उनको रेगुलर पाचन शक्ति बनाए रखता है। अगला है जैसे पशुओं में मेटाबॉलिक डिजीज़ होती है, जैसे मिल्क फीवर हो गया, कीटोसिस हो गया, इसके ट्रीटमेंट के साथ साथ यदि हम सपोर्टिव थेरेपी में बेलामिल इंजेक्शन दिया जाए तो उसको बेहतरीन रिजल्ट मिलता है। और अगला जैसे न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर होते हैं तो नर्वाइन सिस्टम में कोई भी प्रॉब्लम होती है तो इसके अंदर बी कॉम्प्लेक्स होता है, जिससे पशु के सभी नसों में कोई प्रॉब्लम नहीं होने देता और सभी प्रॉब्लम्स को यह दूर करता है।
यदि हम किसी भी बीमारी में इन बीमारियों को छोड़कर यदि दूसरी बीमारियों में कोई भी सपोर्टिव थेरेपी के रूप में बेलामाइल इंजेक्शन यूज़ करते हैं तो ये गजब का रिजल्ट दिखाता है, बहुत ही शानदार रिजल्ट मिलता है। जैसे कई बार पशुओं के मुंह में छाले भी हो जाते हैं यानी स्टोमेटाइटिस, तो पशुओं को सपोर्टिव थेरेपी ट्रीटमेंट के साथ सपोर्टिव थेरेपी के रूप में बेलामाइल इंजेक्शन को यूज़ किया जाए तो बहुत ही अच्छा और शानदार रिजल्ट दिखाता है, क्योंकि इसमें विटामिन्स बहुत सारे होते हैं, बी कॉम्प्लेक्स लीवर एक्सट्रैक्ट होता है, इस कारण बहुत ही अच्छा रिजल्ट दिखाता है। कई बार पशु किसी भी कारण से डिजीज़ हो जाती है यानी रोग हो जाता है तो उसके कारण पशु ऑफ फीड हो जाता है, तो आप इसको सपोर्टिव थेरेपी के रूप में यूज़ करें तो आपको बहुत ही शानदार अच्छा रिजल्ट मिलता है। बेलामाइल इंजेक्शन को ऑल ओवर डिजीज़ में सपोर्टिव थेरेपी के रूप में हम यूज़ कर सकते हैं। पशुओं को हर प्रकार की अवस्था में इसे लगा सकते हैं, बच्चों को भी लगा सकते हैं, बूढ़ों को भी लगा सकते हैं। प्रेगनेंसी सेफ होता है, किसी बीमारी के साथ हम इस इंजेक्शन को लगा सकते हैं, कोई नुकसानदायक नहीं होता है। इस बेलामाइल इंजेक्शन को एक से तीन डिग्री फ़ारेनहाइट टेम्परेचर से आप ऊपर यूज़ ना करें तो बहुत ही अच्छा रहेगा। आप 103 डिग्री से नीचे नीचे टेम्परेचर में बेलामाइल इंजेक्शन को यूज़ कर सकते हैं। हाई टेम्परेचर में इस बेलामाइल इंजेक्शन को नहीं लगा सकते, कई बार यह नुकसानदायक भी हो सकता है। अब इसके डोज रेट की बात करते हैं तो इसकी डोज बड़े पशुओं में 10 से 15 एम एल दे सकते हैं और छोटे बच्चों में जैसे भेड़ बकरी काफ में आप 3 से 5 एम एल इंजेक्शन सिर्फ और सिर्फ इंट्रामस्कुलर ही यूज़ करें, न तो यह आईवी लगता है और न ही आप सबकट लगा सकते हैं। सिर्फ और सिर्फ आपको आईएम ही यह इंजेक्शन लगाना है।
यदि आप बेलामाइल इंजेक्शन डोज रेट से ज़्यादा लगाते हैं तो यह एब्जॉर्ब नहीं हो पाता और यूरिन के साथ बाहर निकल जाता है। और आप इसको 12 या 24 घंटे से दोबारा रिपीट कर सकते हैं, या तो आप 12 घंटे बाद भी लगा सकते हैं और 24 घंटे बाद भी लगा सकते हैं। आपको एक बात और बता देता हूँ, यदि आप कब्ज़ की कंडीशन में इसको यूज़ करते हैं तो इसकी मात्रा दुगनी कर दी जाती है और यदि हम इसको दस्त की कंडीशन में यूज़ कर रहे हैं तो इसकी डोज रेट आधी कर दी जाती है। इस बात को ज़रूर ध्यान रखिएगा। यदि हमारे द्वारा बताई गई यह जानकारी आपको अच्छी लगे तो लाइक शेयर ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। Thank you, धन्यवाद।